अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to Top Smarties drama serial Dil-e-Nadan, जिसका न्यू प्रोमो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। दुरे नायाब और ज़ावियार की मंगनी हो चुकी है, तभी तो ज़ावियार पूरे हक से अब बार बार दुरे नायाब को कॉल करता है और काफ़ी एक्सप्रेसिव है, अपनी मोहब्बत का इजहार खुलेआम करता है। तुम जानती हो नायाब, मेरी ज़िंदगी में बहुत सी लड़कियां हैं, कोई ऑफिस में, कोई कॉलेज में, कोई यूनिवर्सिटी में, हर जगह पर मेरा साथ लड़कियों के साथ ही रहा, लेकिन फिर भी आई स्वे अपनी शादी का फ़ैसला सिर्फ तुम्हारे साथ किया और कभी किसी के बारे में सोचा ही नहीं कि उससे शादी करूँगा, क्योंकि मुझे सिर्फ तुम ही अच्छी लगी। ये बात तो दुरे नायाब को खिला देती है, वो बहुत खुश हो जाती है। इतने में दादी रूम में आ गई तो नायाब जल्दी से फ़ोन बंद कर देती है। अब यहाँ पर दादी नायाब के लिए उसकी माँ की चीज़ें लेकर आई। ये देखो नायाब, तुम्हारी माँ की चीज़ें तुम्हारे लिए संभाल रखी थी, कितना अच्छा लग रहा है ना तुम पर। दादी पोती बहुत खुश हैं, कभी कपड़ों को अपने साथ लगा कर देखती है नायाब, तो कभी ज्वेलरी को देखती है। ऐसे ही दोनों काफ़ी खुश हैं। नायाब तो जैसी काफ़ी अरसे के बाद इतना खुश हुई हो, लेकिन निगहत से इनकी खुशी कहाँ बर्दाश्त होगी। वो तो जल्दी से गुस्से की आलम में कमरे में आती है, कपड़ों को उठा उठा कर फेंकने लगी। तुम लोग जानते भी हो कितना खर्चा हो जाएगा इस शादी पर। नायाब, तुम इतने अमीर घर में जा रही हो, इन सारी चीज़ों की भला तुम्हें क्या ज़रूरत, बस अपने भाई का खर्चा करवाना है तुम्हें और कुछ भी नहीं। ये कहते हुए, बातें सुनाते हुए और इनके कपड़े नीचे फेंकते हुए निगहत तो यहाँ से चलती बनी। लेकिन यहाँ पर नायाब और दादी को बहुत बुरा लगा कि वो तो पुरानी चीज़ें देख रही हैं, तो निगहत ने भला ये सब कुछ क्यों किया। दूसरी तरफ तानिया का रो रो कर बुरा हाल है, क्योंकि उसने ज़ावियार को खो दिया। उसके अंदर तो जैसे सफ़े मातम बिछ गई हो, आग लगी हो, इसलिए वह सब कुछ तहस नहस कर देना चाहती है, दुनिया को ही जला देना चाहती है। लेकिन खैर ये मुमकिन नहीं, और ज़ावियार और दुरे नायाब तो एक हो ही जाएंगे। यहाँ पर निगार बेगम, जिसने लालच में आकर ये रिश्ता किया, इसलिए तो गज़नफर से कहने लगी, नायाब को मैं इस घर में ला तो रही हूँ, लेकिन उसके बाद भी अगर आपकी माँ ने दौलत हमारे नाम नहीं की तो क्या ही फ़ायदा उस लड़की को अपने घर लाने का। मैं तो फ़ौरन उसे अपने घर से निकाल बाहर करूँगी। गज़नफर भी तो लालची है, वो भी तो यही सब कुछ चाहता है कि दौलत उन्हें मिले तो नायाब यहाँ पर बसे, वरना नहीं। दूसरी तरफ नायाब अपनी माँ की निशानियों को पकड़ पकड़ कर रोती है कि आज उसकी माँ उसके साथ नहीं, सिर्फ चीज़ें ही उसके पास हैं। तो यहाँ पर भाई को भी बहन का एहसास था, क्योंकि दोनों बहन भाई माँ बाप के बगैर हैं, एक दूसरे का वाहिद सहारा हैं। यहाँ पर भाई आकर बहन को गले से लगा लेता है। नायाब, तुम्हारे साथ हमेशा तुम्हारा भाई रहेगा, किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो बेटा बिला झिझक मुझसे कहना, तुम्हारी हर ज़रूरत हर ख्वाहिश पूरी करने की कोशिश करूँगा। तो नायाब भी भाई के गले लगकर बहुत रोती है, लेकिन फिर आखिरकार रुखसत होकर उसे ज़ावियार के घर आना है और फिर यहीं पर उसकी असल आजमाइशें शुरू होंगी।